हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं pradhanmantri suryoday yojana के बारे में। दोस्तों इस योजना को कैसे अप्लाई करना है, दोस्तों यहाँ पे डॉक्यूमेंट की पात्रता क्या होने वाली है और दोस्तों ये किस प्रकार के दर्जे के लोग यानी कि किस प्रकार के वर्ग के लोग अप्लाई कर सकते हैं, दोस्तों यहाँ पे कितना सब्सिडी मिलने वाला है, ऑनलाइन करने का प्रोसीजर क्या है, दोस्तों ए टू जेड जानकारी मैं आपको सिंगल वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखते रहिए। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको आर्टिकल के माध्यम से कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों, इसलिए बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखें। pradhanmantri suryoday yojana kya hai दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जिस दिन राम मंदिर का उद्घाटन हुआ था दोस्तों 22 जनवरी 2024 को, उसी समय माननीय नरेंद्र मोदी ने सूर्योदय योजना की घोषणा की थी। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको इसके लाभ के बारे में बता दूं, दोस्तों इसका उद्देश्य क्या है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं दिन ब दिन महंगाई, जो बिजली बिल है दोस्तों दिन ब दिन ज़्यादा आना शुरू हो गया दोस्तों। दोस्तों इसलिए यहाँ पे 1 करोड़ परिवारों को माननीय नरेंद्र मोदी ने सब्सिडी देने का प्लान कर लिया है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे 1 करोड़ परिवारों को जो महंगे बिजली बिल भरना पड़ रहा है दोस्तों, उन लोगों के लिए ये योजना चलाई गई। दोस्तों यहाँ पे मध्यम वर्गीय यानी गरीबी रेखा और मध्यम वर्ग के लोग यहाँ पे इस योजना का आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपके पास आय प्रमाण पत्र जो कि छत्तीस हज़ार से छियालीस हज़ार के भीतर वाला होना चाहिए दोस्तों। और यहाँ पे दोस्तों मैं डॉक्यूमेंट के बारे में आपको बता देता हूँ। दोस्तों इस योजना का आवेदन करने के लिए आपके पास आधार कार्ड, मूल निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, बिजली का bill, phone number, bank account passbook और दोस्तों आपके पास मोबाइल नंबर होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे इस योजना का उद्देश्य 1 करोड़ परिवार यानी कि 1 करोड़ घरों में दोस्तों सोलर पैनल लगवाने के लिए सब्सिडी प्रदान की जाएगी। दोस्तों यहाँ पे सब्सिडी के बारे में भी हम आपको बताएंगे। दोस्तों अगर आप इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों सूर्योदय योजना को अप्लाई करने के लिए दोस्तों हम इस वेबसाइट का लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे, वहाँ से आप डायरेक्टली वेबसाइट पर विजिट कर पाएंगे। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग देख सकते हैं, मैं यहाँ पे national portal of solar rooftop की वेबसाइट पे आ चुका हूँ। दोस्तों यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हाईलाइट्स में आप यहाँ पे अभी तक उनसठ हज़ार नौ सौ उनतीस फॉर्म जो है कि फिलअप कर लिया गया है। दोस्तों यहाँ पे इतने लोगों को यहाँ पे अप्लाई कर चुके हैं। दोस्तों अभी भी आपके पास मौका है दोस्तों, आप इस अच्छे से मौके को आप मिस मत होने दो दोस्तों, क्योंकि आपको ये दोबारा मौका नहीं मिलने वाला। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं क्विक लिंक्स का एक ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे अप्लाई फॉर रूफटॉप सोलर का एक बटन मिल जाता है, आपको उस बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाता है। दोस्तों इस पेज पे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और लॉगिन भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर रखा है दोस्तों तो आप यहां से डायरेक्टली लॉगिन करके आगे का जो फॉर्म है कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्तों मैं फ़िलहाल में यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों यहाँ पे रजिस्टर here वाले बटन पे आपको क्लिक करना है।
इस बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों राइट साइड में देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन पेज ओपन होकर आ जाता है। दोस्तों यहाँ पे दो स्टेप में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे आपको ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको स्टेट सिलेक्ट करना है, इसके बाद आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है। दोस्तों इसके बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी और यूटिलिटी। यहाँ पे दोस्तों आपका जो भी इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन होता है दोस्तों आपको कौन प्रोवाइड कर, जैसे कि पूर्वांचल, पश्चिमांचल, मध्यांचल और दक्षिणांचल। दोस्तों आपका जो भी लोकेशन में आता है दोस्तों आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कंज्यूमर का अकाउंट नंबर एंटर करना है। दोस्तों काफ़ी लोग यहाँ पे गलती करते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर, आपका इलेक्ट्रिसिटी की जो कनेक्शन आईडी होती है, अकाउंट आईडी होती है, उसे यहाँ पे एंटर करना है। जैसे आप यहाँ पे वैलिडेट करते हैं तो नीचे आप यहाँ पे नाम देख सकते हैं, जिसके नाम पे कनेक्शन है वो प्रॉपर तरीके से शो हो रहा है। इसके बाद आपको प्रोसीड बटन पे क्लिक कर देना है। जैसा कि दोस्तों फर्स्ट स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों सेकंड स्टेप में आपको मोबाइल नंबर प्रोवाइड करना है। इसके बाद आपको ओटीपी, ईमेल आईडी ऑप्शनल होता है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे click here to get OTP वाले बटन पे क्लिक करना। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ओटीपी आपके मैसेज बॉक्स में भेज दी जाती है या फिर आपके पास संदेश ऐप होता है उस पर भी मैसेज आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं ओटीपी का वेट कर लेता हूँ। दोस्तों जैसी ओटीपी हमारे नंबर पे रिसीव होती है हम यहाँ पे ओटीपी को फिलअप कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे स्टेप फाइव स्टेप सिक्स में आपका जो है कि पूरा फॉर्म फिलअप हो जाता है। दोस्तों मैं आगे की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों आप इन छः स्टेप्स को किस तरह से पूरा फिलअप करके सबमिट कर सकते हैं और दोस्तों सब्सिडी पा सकते हैं सौर सूर्योदय योजना के लिए। दोस्तों यहाँ पे ओटीपी आ चुकी है। दोस्तों यहाँ पे ईमेल आईडी ऑप्शनल है, फिर भी मैं फिलअप कर देता हूँ। ईमेल आईडी फिलअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ह्यूमन वेरिफिकेशन कर लेना है, यानी कि आपको कैप्चा फिलअप करना है। Captcha as it is fill up करके आपको फाइनली सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पॉपअप आता है कि क्या आप सबमिट करना चाहते हैं। दोस्तों ओके पे क्लिक कर देना। ओके पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी इस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करके लाभ ले लिया है। दोस्तों यहाँ पे सबमिट सब्सिडी जो होती है मुझे मिल चुकी है। दोस्तों तो मैं आपको डायरेक्टली लॉगिन करके डैशबोर्ड में ले चलता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं apply for rooftop solar installation का जो यहाँ पे छः स्टेप होता है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, एक मेरे पास डमी डेटा है दोस्तों जिसे मैं यहाँ पे फिलअप करके आपको दिखा रहा हूँ। दोस्तों आपको यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल आपका जो जो अप्ली कैटेगरी होता है एप्लीकेंट का वहाँ पे सिलेक्ट करना है, जैसे कि ओबीसी जनरल आपका जो भी कैटेगरी होता है सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको इलेक्ट्रिसिटी आपने कनेक्शन जो कनेक्शन लिया है आप किस डिवीज़न से लिए हैं दोस्तों यहाँ पर आप अपना डिवीज़न सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके सब डिवीज़न का जो भी नाम रहेगा आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। दोस्तों आपका जो कनेक्शन लिया गया है इलेक्ट्रिसिटी का वो कितने किलो वाट का है, एक किलो वाट या फिर दो किलो वाट आपका जो भी रहेगा आपको यहाँ पे आपके पास जो इलेक्ट्रिसिटी का लाइट बिल होता है दोस्तों आपको उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे डेटा फिलअप कर लेना है।
दोस्तों अब आपको यहाँ पे कैटेगरी सिलेक्ट करना है, रेसिडेंशियल है या इंडस्ट्रियल है दोस्तों, आपको यहाँ पे अपना अपने हिसाब से कैटेगरी सिलेक्ट करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैप एक दिखता है दोस्तों, यहाँ पे आपको लैटिट्यूड और लॉन्जिट्यूड यहाँ पे दोनों आपको अपलोड करना होता है, यानी कि ये आपका जो एग्जैक्ट लोकेशन है दोस्तों कहाँ पर है दोस्तों, आप इस मैप में से आप फाइंड आउट कर सकते हैं। अभी दोस्तों मैं आपको सोलर रूफटॉप का कैलकुलेटर दिखाने वाला दोस्तों, यहाँ पे आप किस हिसाब से सब्सिडी कैलकुलेट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आना है, अपना स्टेट सिलेक्ट करना है दोस्तों, इसके बाद कैटेगरी सिलेक्ट करना है दोस्तों। आप यहाँ पे एवरेज मंथली अपना कितना बिल अपना रख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे मैंने इसे मिनिमम पाँच सौ रुपये इंटर किया दोस्तों, तो आपको भी इसी हिसाब से अपना कैलकुलेटर अपना यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे स्क्वायर मीटर और स्क्वायर फीट में दिया गया दोस्तों अपना जो सौर ऊर्जा है दोस्तों, यानी कि जो रूफ टॉप है दोस्तों सोलर पैनल का, आप कितने फुट यानी कितने मीटर के एरिया में लगाना चाहते हैं दोस्तों, आपको यहाँ पे एंटर करना है दोस्तों। आप यहाँ पे कितना रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हैं ये भी आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको कितना कैपेसिटी यानी कि आपका जो किलोवाट होता है कितने किलोवाट का आपको चाहिए दोस्तों, यहाँ पे आपको प्रॉपर तरीके से सारा डेटा फिलअप करने के बाद यहाँ पे कैलकुलेट बटन पे क्लिक कर देना है दोस्तों। सही डेटा फिलअप करके कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से डिटेल आपको यहाँ पे दिखा दी जाएगी। दोस्तों अभी आपको मैं यहाँ पे मैप में कैसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे जो लैटिट्यूड और लॉन्जिट्यूड है कैसे सिलेक्ट करते हैं दोस्तों, मैं यहाँ पे कर दिया है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं डमी डेटा में दो स्टेप्स पूरा हो गया दोस्तों। अब आपको यहाँ पे बेसिक आपने जो भी डिटेल्स फिलअप किया आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है दोस्तों। अभी आपको कुछ नहीं करना है, केवल अपना इलेक्ट्रिसिटी बिल अपलोड करना होता है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्राउज वाले बटन पर क्लिक करके आपका जो छः महीने के अंदर का जो लाइट बिल होता है उसको आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको फाइनल सबमिट कर देना होता है दोस्तों। जैसे आप फाइनल सबमिट की प्रक्रिया को पूरा करते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपका जो रूफटॉप का जो एप्लीकेशन है दोस्तों, रजिस्ट्रेशन से लेके अप्लाई करने तक सारा प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद दोस्तों बैंक की तरफ से सबमिट कर दिया जाता है दोस्तों। इसके बाद में बाकी का स्टेप्स यहाँ से अब जो नेशनल पोर्टल रूफटॉप सोलर के जो डिपार्टमेंट के वर्कर होते हैं दोस्तों, वो लोग आगे की प्रक्रिया को पूरा करते हैं। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं सब्सिडी कैसे मिलने वाला है दोस्तों, सब्सिडी का प्रोसेस क्या होने वाला है। इसके लिए दोस्तों आपको इसी वेबसाइट के होम पेज पे आना है दोस्तों। इसके बाद में आपको यहाँ पे देख सकते हैं नीचे ड्रॉप ड्रैग एंड ड्रॉप करना है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में क्विक लिंक हमें देखने को मिल जाता है दोस्तों। आप क्विक लिंक पे हमें यहाँ पे सब्सिडी स्ट्रक्चर का एक बटन भी देखने को मिल जाता है। सब्सिडी स्ट्रक्चर वाले बटन पे आपको अब इजीली क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों, आपके सामने इसका जो पीडीएफ होता है सब्सिडी स्ट्रक्चर का ओपन होकर आ जाता है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं सब्सिडी का जो स्ट्रक्चर है यहाँ पे ओपन होके आ चुका है दोस्तों। यहाँ पे आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप जो भी आपका जो प्लांट कैपेसिटी है उसके हिसाब से सब्सिडी आपको मिलना शुरू हो जाती है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं जो अगर आप तीन किलो वाट के ऊपर का रूफटॉप कनेक्शन लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको अठारह हज़ार रुपये पर किलो वाट के हिसाब से पे मतलब सब्सिडी मिल जाती है।
दोस्तों इस पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप और भी अच्छे से जानकारी ले पाएंगे। दोस्तों सोच समझकर पूरा जानकारी मिल जाती है यदि आपको, तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसी वेबसाइट का लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां से आप डायरेक्टली विजिट करके बाकी का प्रोसेस पूरा कर सकते हैं। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।